नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक Chandra IAS में आप लोगों का स्वागत करता हूं। आप लोगों को पता होगा कि आज से तीन से चार क्लास तीन से चार क्लासों से, ठीक है, Current Affairs की सीरीज चल रही है। जुलाई मंथ का Current Affairs पूरी तरह कंप्लीट हो गया। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। अगर कम समझ में आया होगा तो वीडियो को दोबारा आप लोग दो से तीन बार अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। पूरा नोट्स बना लीजिए जो आपके एग्जाम के लिए क्या होगा, इंपॉर्टेंट होगा, ठीक। आज से हम लोग अगस्त माह का, August Month का Current Affairs स्टार्ट करेंगे। August Month का Current Affairs के तहत ये आज की ये पहली क्लास है, तो हम लोग यहाँ से अब पढ़ना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों, पहला पॉइंट है इसका विश्व खाद्य पुरस्कार। विश्व खाद्य पुरस्कार 2021, 2021 ये किसको मिला? तो याद रखिएगा, विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 डॉक्टर शकुंतला डॉक्टर शकुंतला शरण सिंह को मिला। डॉक्टर शकुंतला शरण सिंह को मिला। ये भारतीय मूल की वैज्ञानिक हैं डॉक्टर शकुंतला शरण सिंह, इनको दिया गया, ठीक है, 2021 का विश्व खाद्य पुरस्कार, ठीक है। इस समय ये डेनमार्क की नागरिकता ली हुई है, डेनमार्क की, ये इस समय डेनमार्क की नागरिकता ये ली, ली हुई है, ठीक है। 2020 का, 2020 का विश्व खाद्य पुरस्कार डॉक्टर, डॉक्टर रतन लाल को मिला था, ठीक है, जो भारतीय मूल के ये भी थे, ठीक है, लेकिन ये यूएसए में रहते थे। यूएसए के ये मृदा वैज्ञानिक हैं, ठीक है, मृदा वैज्ञानिक हैं, मृदा वैज्ञानिक हैं, ठीक है। अच्छा, विश्व खाद्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो याद रखिएगा, जो भोजन की गुणवत्ता या खाद्यों पदार्थों की जो गुणवत्ता सुनिश्चित करता है, जिससे मानव, मानव के इतिहास में क्या होता है, उनका विकास, विकास तय होता है, तो उन्हीं के क्षेत्रों में विश्व खाद्य पुरस्कार दिया जाता है, दिया जाता है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो 1986 में, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी। स्थापना इसकी कब हुई थी? तो ये याद रखिएगा 1986 में हुई थी। 1986 में, 1986 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो लाओस में। हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे स्थित है? लाओस। लाओस कहाँ पड़ता है? यूएसए, अमेरिका में, अमेरिका में पड़ता है। 1987 से, ठीक है, ये पुरस्कार दिया जाने, दिया जाना स्टार्ट हुआ, विश्व खाद्य पुरस्कार, ठीक है। सबसे पहला जो विश्व खाद्य पुरस्कार था वो किसको मिला? तो डॉक्टर एस, डॉक्टर एस स्वामीनाथन को मिला, ठीक है, स्वामीनाथन को, स्वामीनाथन को मिला, ठीक है। स्वामीनाथन को आप लोग जानते होंगे, ये भारत में क्या थे?
इनको क्यों याद किया जाता है? ये भारत में हरित क्रांति के जनक, ठीक है, हरित, इनको भारत में हरित क्रांति का जनक बोला जाता है, हरित क्रांति का जनक बोला जाता है डॉक्टर एस स्वामीनाथन को। ठीक है, इस पुरस्कार की अवधारणा किसने सबसे पहले प्रस्तुत की थी कि विश्व खाद्य पुरस्कार एक होना चाहिए? तो याद रखिएगा, ठीक है, एक व्यक्ति थे, ठीक है, जिनको विश्व में हरित क्रांति का जनक बोला जाता है, विश्व में, विश्व में हरित क्रांति का जनक बोला जाता है, हरित क्रांति का जनक बोला जाता है, हरित क्रांति का जनक बोला जाता है। उनका नाम था doctor Norman, doctor Norman Borlaug, doctor Norman Borlaug, Borlaug. ठीक है, इनको विश्व, विश्व में हरित क्रांति का जनक बोला जाता है। ये यूएसए के वैज्ञानिक थे, यूएसए अमेरिका के, लेकिन इन्होंने शोध जो है, ठीक है, शोध जो है मैक्सिको में किया था। कहाँ पे किया था दोस्तों? मैक्सिको में किया था। ठीक है, इन्होंने शोध, ठीक है, तो पूछा जाता है कभी-कभी क्वेश्चन कि हरित क्रांति की शुरुआत विश्व में किस देश से किस देश से हुई थी? तो यूएसए से नहीं हुई थी, मैक्सिको से हुई थी। ठीक है, ये रहने वाले यूएसए के, यूएसए अमेरिका के थे, लेकिन इन्होंने अपना शोध कहाँ पे किया था? मैक्सिको से किया था। ठीक है, इसके अंतर्गत जो पुरस्कार राशि दी जाती है, जो पैसा दिया जाता है, कितना दिया जाता है? तो ढाई लाख, याद रखिएगा, ढाई लाख यूएसए अमेरिकी डॉलर, ढाई लाख यूएसए अमेरिकी डॉलर, ठीक है, ये पुरस्कार राशि के रूप में, ठीक है, दिया जाता है। तो दुबई पहला पुरस्कार किसने जीता था? तो डॉक्टर एस स्वामीनाथन ने जीता था, जो जिनको भारत में हरित क्रांति का जनक बोलते हैं। 2021 का डॉक्टर शकुंतला शरण सिंह को दिया गया, जो डेनमार्क की क्या है, नागरिकता हासिल कर ली है, लेकिन ये रहने वाली है टोबैको की। ठीक है, इनके पूर्वज जो थे वो भारतीय मूल के थे। ठीक है, डॉक्टर, डॉक्टर रतन लाल के भी पूर्वज क्या थे? भारतीय मूल के थे, जो यूएसए के मृदा वैज्ञानिक हैं। ठीक है, इसकी शुरुआत किसने, शुरुआत करने में कौन व्यक्ति महत्वपूर्ण भूमिका निभाया? तो याद रखिएगा डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग ने। ठीक है, इनको विश्व में हरित क्रांति का जनक बोलते हैं। डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग को उन्नीस सौ सत्तर में, 1970 में, ठीक है, शांति का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। शांति का नोबेल पुरस्कार, शांति का नोबेल पुरस्कार से इनको क्या किया गया था? सम्मानित किया गया था, सम्मानित किया गया था डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग को। ठीक, चलिए दोस्तों अब देखते हैं हम लोग अगला पॉइंट। अगला पॉइंट है दोस्तों बांस औद्योगिक, बांस औद्योगिक पार्क, बांस औद्योगिक पार्क।
पार्क, ठीक है, ये कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो मंदिर डिशा, ठीक है, मंदिर, मंदिर डिशा एक गांव है, मंदिर डिशा एक गांव है जो कहाँ पड़ता है? असम में, असम में, ठीक है। यहाँ पे याद रखिएगा ये बांस औद्योगिक पार्क की स्थापना की जा रही है। क्यों की जा रही है? कि वहाँ की जो स्थानीय लोग हैं, ठीक है, जो जनजाति लोग हैं, आदिवासी लोग हैं, जो स्थानीय लोग हैं, उनको रोजगार देने के लिए, उनको रोजगार देने के लिए असम सरकार के द्वारा, ठीक है, बांस औद्योगिक पार्क की स्थापना की जा रही है, ठीक है। इसके पहले वाली क्लास में आप लोगों को बता, बताया, पढ़ाया था कि एक बोल्ड प्रोजेक्ट आया था, बोल्ड प्रोजेक्ट आया था, ठीक है। ये कहाँ शुरू किया गया है? तो राजस्थान सरकार के द्वारा शुरू किया गया था, राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया था। और इसका भी मेन पर्पस क्या था कि वहाँ के जो आदिवासी लोग हैं उनको रोजगार उपलब्ध कराना, ठीक है। इस बोल्ड प्रोजेक्ट के तहत लगभग पाँच हज़ार बांस, ठीक है, लगाए जाने थे, ठीक। तो इसके बारे में हम लोग याद रखिएगा पिछली क्लास में पढ़े हैं, ठीक। तो बांस औद्योगिक पार्क क्या है, मंदिर डिशा गाँव में आयोजित किया, मंदिर डिशा गाँव में, ठीक, स्थापित किया जा रहा है। ये गाँव कहाँ पड़ता है? तो असम में पड़ता है, ठीक है। इसका मेन पर्पस क्या है? स्थानीय लोगों को रोजगार देना, ठीक है, जो आदिवासी लोग हैं, ठीक। अगले पॉइंट पे आते हैं हम लोग। अगला पॉइंट है दोस्तों विश्व विश्व व्यापार व्यापार रिपोर्ट। विश्व व्यापार रिपोर्ट 2021 में आई है। ये पहले होता क्या है, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा, हम लोग वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, डब्ल्यू टी ओ नाम सुना होगा, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन WTO, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना, ठीक है, इसकी स्थापना एक जनवरी, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो जिनेवा, नाम सुना होगा आप लोगों ने, जिनेवा। ये कहाँ है? स्विट्जरलैंड, ठीक है, कहाँ पे है? ये स्विट्जरलैंड में है, जिनेवा, ठीक है, जिनेवा, ठीक है। डब्ल्यू टी ओ की स्थापना हुई थी। इसका कार्य क्या होता है कि भाई पूरे विश्व में देशों के, देशों के बीचों में जो टैरिफ होता है, जो कर होता है, ठीक है, उसको कम करने का कार्य करता है डब्ल्यू टी ओ, ठीक है। तो इसने अपनी 2021 में एक रिपोर्ट प्रकाशित की है कि जो कृषि उत्पाद हैं, जो कृषि उत्पाद हैं, कृषि उत्पाद, ठीक है, इसमें कृषि उत्पाद का मतलब हुआ जैसे सोयाबीन हुआ, ठीक है, सोयाबीन हुआ, मीट हुआ, ठीक है, मीट, मीट हुआ, काटन हुआ, मीट हुआ, सोयाबीन हुआ, मीट हुआ, काटन हुआ, चावल हुआ, ठीक है, ये सब जो कृषि उत्पाद हैं, ठीक है, इसके निर्यात में भारत शीर्ष देशों में शामिल हुआ है। निर्यात करने में, इसको निर्यात करने में, निर्यात का मतलब क्या होता है? एक्सपोर्ट, ठीक है, एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट करने में भारत जो है, ठीक है, दुनिया के शीर्ष देशों में शामिल हुआ है, शीर्ष देशों में, ठीक है, शामिल हुआ है इसकी रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है। पहला देश कौन सा है? तो पहला याद रखिएगा कोई देश नहीं है, ठीक है, यूरोपियन यूनियन है, ठीक है, यूरोपियन संघ इसको बोला जाता है। दूसरे नंबर पे अमेरिका है, ठीक है। तीसरे नंबर पे ब्राज़ील है, ब्राज़ील है, ठीक है। चौथे नंबर पे कौन है? चाइना है, चाइना। और दसवें नंबर पे कौन है? भारत है अपना, ठीक है। दुनिया के शीर्ष दस देशों में भारत का नाम क्या हुआ है, इसमें शामिल किया गया है, इसलिए आपको इसको क्या करना है, याद करना है, ठीक है। अगला पॉइंट आते हैं हम लोग, एक करोड़, अगला पॉइंट है एक करोड़ फास्टैग, नाम सुना होगा आप लोगों ने, फास्टैग, एक करोड़ फास्टैग जारी करने वाला, जारी करने वाला भारत का पहला बैंक, ठीक है, जारी करने वाला भारत का, भारत का पहला बैंक, भारत का पहला बैंक कौन बना है, ठीक है, पहला बैंक कौन बना है? तो आप लोग अच्छी तरह जानते हैं, ठीक है, कि एक बैंक है जिसका नाम है पेटीएम पेमेंट बैंक। क्या नाम है? Paytm payment, Paytm payment bank, ठीक है, पेटीएम पेमेंट बैंक। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना अगस्त, अगस्त 2010 में हुई थी, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो नोएडा में है, ठीक है, उत्तर प्रदेश के नोएडा में है, ठीक है। अच्छा, इसके फाउंडर कौन थे, संस्थापक कौन थे? इसके संस्थापक विजय, विजय शेखर, विजय शेखर शर्मा। इसके संस्थापक कौन थे? विजय शेखर शर्मा थे, ठीक है। तो पेटीएम पेमेंट बैंक, ठीक है, एक करोड़ फास्टैग जारी करने वाला भारत का पहला बैंक बना है, याद रखिएगा, ठीक है। ये जो फास्टैग होता है ये होता क्या है, तो जो टोल टैक्स का आप लोग नाम सुने होंगे, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता था, टोल टैक्स को पैसा देने के लिए, टोल टैक्स को पैसा देने के लिए गाड़ियों की लंबी लाइन लग जाती थी, ठीक है। तो अब ऑटोमेटिक याद रखिएगा उनके खातों से, जो गाड़ी मालिक होगा उनके खातों से, ठीक है, क्या हो, पैसा कट जाएगा, ठीक है। तो उसी को फास्टैग बोलते हैं। ये फास्टैग भारत में कब आया था, तो याद रखिएगा 2016 से ही लागू था, ठीक है, 2016 से ही लागू था। लेकिन इसको अनिवार्य कब बनाया गया, ठीक है, अनिवार्य इसको कब बनाया गया, तो सोलह फरवरी, सोलह फरवरी 2021 से इसको अनिवार्य बना दिया गया कि फास्टैग होना क्या है, ज़रूरी है, ठीक है। अब तक, ठीक है, जितने फास्टैग पूरे भारत के सभी बैंकों के द्वारा 3.47 करोड़ फास्टैग जारी किए जा चुके हैं, जारी किए जा चुके हैं, ठीक है। चलिए हम लोग दोस्तों अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट है कारपेट, कारपेट क्या है? ये याद रखिएगा नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। ये क्या है? नौसैनिक, नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। कारपेट क्या है? नौसैनिक सैन्य अभ्यास है, ठीक है। इसकी शुरुआत 2002 से हुई थी, 2002 से हुई थी। इन किन देशों के नौसेना के बीच में ये अभ्यास है? तो भारत और इंडोनेशिया, भारत और इंडोनेशिया, भारत और इंडोनेशिया के बीच में, ठीक है, ये आयोजित होता है कॉर्पोरेट सैन्य अभ्यास, नौसैनिक, नौसैनिक सेना अभ्यास है, ठीक है। इसका कौन सा संस्करण अब की बार आयोजित हुआ है? संस्करण कौन सा आयोजित हुआ है? तो 36 नंबर का है, 36वां संस्करण आयोजित हुआ है। कहाँ पे ये हुआ है? तो स्थल इसका हिंद महासागर, ठीक है। कहाँ पे है? हिंद महासागर, ठीक है। हिंद महासागर में नौसैनिक अभ्यास हुआ है। इसका जो मेन पर्पज होता है यही होता है, समुद्री जो डकैत होते हैं, लुटेरे होते हैं, ठीक है, उनसे, ठीक है, हमारी सेना क्या हो, निपटने में सक्षम हो, ठीक है। इसीलिए ये देशों के बीच में क्या होते हैं, अभ्यास होते रहते हैं, ठीक है। भारत की तरफ से सरयू, ठीक है, और इंडोनेशिया की तरफ से, भारत की तरफ से सरयू और इंडोनेशिया की तरफ से के आर आई, इंडोनेशिया की तरफ से के आर आई बंग टोमो, बंग टोमो नामक जहाज़ों ने क्या किया, भाग लिया इसमें, ठीक है। तो कारपेट सैन्य अभ्यास क्या है? नौसैनिक सैन्य अभ्यास है जो 2002 से शुरू हुआ, भारत और इंडोनेशिया के बीच में होने वाला, ठीक है, ये अभ्यास है। इसका 36वां संस्करण आयोजित किया गया, कहाँ पे? हिंद महासागर में, ठीक है। भारत की तरफ से सरयू जहाज और इंडोनेशिया की तरफ से के आर आई बंग टोमो जहाज ने इसमें भाग लिया, ठीक है। अगले पॉइंट पे हम लोग आते हैं, देखते हैं इसको। राजा मिर्च, अगला पॉइंट है राजा मिर्च। राजा मिर्च, इसको हम लोग इंग्लिश में किंग मिर्च कहते हैं। क्या कहते हैं? किंग मिर्च, मिर्च, ठीक है, इसको किंग मिर्च कहते हैं हम लोग, ठीक है। ये राजा मिर्च को जीआई टैग, ठीक है, जीआई टैग जियोग्राफिकल इंडिकेशन कब मिला था? तो 2018 में मिला, ठीक है। ये नागालैंड की मिर्च है, कहाँ के, किस राज्य की है? नागालैंड की मिर्च है, ठीक है। 2007 में, 2007 में, ठीक है, ये दुनिया की सबसे तीखी मिर्च होने का, दुनिया की सबसे, दुनिया की सबसे तीखी मिर्च होने का गौरव प्राप्त किया, मिर्च होने का, होने का गौरव प्राप्त किया, मिर्च होने का गौरव प्राप्त किया, गौरव प्राप्त किया। कौन? राजा मिर्च। तो राजा मिर्च कहाँ की है? नागालैंड की है। नागालैंड का जीआई टैग इसको कब दिया गया? 2018 में दिया गया। 2007 में रिकॉर्ड गिनीज ऑफ बुक में इसको रिकॉर्ड किया गया कि ये दुनिया की सबसे तीखी मिर्च है, ठीक है, जो भारत देश में पाई जाती है। अगला पॉइंट है वैश्विक शिक्षा शिखर सम्मेलन, ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है दोस्तों। वैश्विक शिक्षा वैश्विक शिक्षा शिखर सम्मेलन, वैश्विक शिक्षा शिखर सम्मेलन, वैश्विक शिक्षा शिखर सम्मेलन 2021, ठीक है, ये कहाँ आयोजित हुआ? तो लंदन में। कहाँ पे आयोजित हुआ है दोस्तों? ये लंदन में आयोजित हुआ। इसका जो पर्पस क्या होता है, उद्देश्य इसका क्या होता है? उद्देश्य ये होता है कि विश्व में शिक्षा के स्तर को बढ़ाना, ठीक है, विश्व में, विश्व में शिक्षा के स्तर को बढ़ाना, शिक्षा के स्तर को बढ़ाना, बढ़ाना। साथ साथ, ठीक है, अब की बार सम्मेलन में ये भी बात बोली गई कि कोविड नाइन्टीन के चलते जो भी शिक्षा शैक्षिक संस्थान बंद हो गए हैं तो उनको आर्थिक सहायता उपलब्ध कराकर उन शैक्षिक संस्थानों को पुनः चालू कराना, उन शैक्षिक, शैक्षिक संस्थानों को पूरा पुनः चालू कराना, ठीक है। इस वजह से याद रखिएगा वैश्विक शिक्षा शिखर सम्मेलन 2021 क्या था, चर्चा में था, ठीक है। अगले पॉइंट पे दोस्तों हम लोग आते हैं। अगला पॉइंट है राजीव गांधी, राजीव गांधी ग्रामीण, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन, भूमिहीन, भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना, कृषि मजदूर न्याय योजना, न्याय योजना, कृषि मजदूर न्याय योजना, ये छत्तीसगढ़, छत्तीस, ये छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा शुरू किया गया, छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा, ठीक है, ये इस योजना की शुरुआत की गई, ठीक है, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना, ठीक है। इसके अंतर्गत, ठीक है, छत्तीसगढ़ की जो सरकार है, ठीक है, जिनके पास भूमि नहीं है उनको छः हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये वार्षिक सहायता उपलब्ध कराएगी, वार्षिक सहायता उपलब्ध कराएगी, वार्षिक सहायता उपलब्ध कराएगी, ठीक है। तो इस बात को याद रखिएगा आप लोग, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना किस गवर्नमेंट की है? तो छत्तीसगढ़ सरकार की है, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की है, ठीक है। इसके अंतर्गत, ठीक है, छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट क्या करेगी, छः हज़ार रुपये वार्षिक सहायता, ठीक है, उपलब्ध कराएगी जिनके पास, ठीक है, भूमि नहीं है। अगले पॉइंट पे हम लोग आते हैं दोस्तों, देवरन्या योजना, ठीक है, ये भी काफ़ी चर्चा में था, देवरन्या योजना योजना तो ये योजना याद रखिएगा एमपी सरकार की है, ठीक है, मध्य प्रदेश सरकार की है, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की है देवरन्ना, देवरन्ना योजना, ठीक है। इसका पर्पस क्या है, इसका उद्देश्य ये है कि ये औषधि को बढ़ाने के लिए, औषधियों की, औषधियों को बढ़ाने के लिए ये योजना स्टार्ट की गई है, ठीक है। और प्लस जंगलों में याद रखिएगा औषधि बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती हैं, ठीक है, और जंगलों में ही आदिवासियों की भी संख्या ज़्यादा होती है, तो आदिवासी जो भाई हैं, ठीक है, उनको रोजगार उपलब्ध कराने के लिए, आदिवासियों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए एमपी गवर्नमेंट ने इस प्रकार की योजना की शुरुआत की है, जिसको देवरन्या योजना के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। इसका पर्पज है औषधियों का महत्व बढ़ाने के लिए ही ये योजना शुरू की गई है, ठीक है। अगले पॉइंट पे आते हैं माई गवर्नमेंट पोर्टल योजना। अगला क्या है, my government, my government portal किसने लॉन्च किया? माई गवर्नमेंट पोर्टल पोर्टल तो ये यूपी गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है, यूपी सरकार के द्वारा, ठीक है, इसको लॉन्च किया गया है, ठीक है, उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा, माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। इसका पर्पज क्या है कि जितने भी सरकारी योजनाएं हैं वो वह योजनाओं के बारे में, ठीक है, लोगों तक, उन योजनाओं को लोगों तक पहुंचाना और लोगों से सरकार के प्रति उनकी राय को जानना, ठीक है, ये माई गवर्नमेंट पोर्टल ऐप इसीलिए लॉन्च किया गया है। चलिए अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं। कर्नाटक जो, कर्नाटक की जो राज्य सरकार है, कर्नाटक की राज्य सरकार, राज्य सरकार ने अपने राज्य सरकारी सेवाओं में जो ट्रांसजेंडर हैं, ट्रांसजेंडर जो ना पुरुष में आते हैं ना महिला में आते हैं, ट्रांसजेंडर को एक परसेंट का आरक्षण देने का प्रावधान किया है। एक परसेंट का आरक्षण देने का प्रावधान किया है और ऐसा करने वाला कर्नाटक भारत का पहला राज्य बना है, ठीक है। ट्रांसजेंडर को एक परसेंट का आरक्षण देने वाला कर्नाटक क्या है, भारत का पहला राज्य बना है, राज्य बना है। चलिए दोस्तों अब अगले पॉइंट पे हम लोग आते हैं। अगला पॉइंट है दुनिया की सबसे ऊंची सड़क, दुनिया की सबसे ऊंची सड़क, सबसे ऊंची सड़क कहाँ बन रही है? तो भारत में बन रही है, भारत में बन रही है। कहाँ पे? लद्दाख में, ठीक है, लद्दाख, पूर्वी लद्दाख में, ठीक है, दुनिया की सबसे ऊंची सड़क बन रही है भारत में। कितनी ऊंचाई पे बन रही है? तो उन्नीस हज़ार तीन सौ फीट की ऊंचाई पर, ठीक है, इसको बनाया जा रहा है, ठीक है। किस दर्रे में ये सड़क स्थित है? तो याद रखिएगा उमलिंग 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 ला दर्रा, उमलिंग ला दर्रे में, ठीक है, ये सड़क बनाई जा रही है, ठीक है। इस सड़क को बना कौन रहा है? तो बी आर ओ, ठीक है, बी आर ओ बना रहा है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Border border road road organisation organisation, ठीक है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं सीमा सड़क संगठन, सीमा सड़क संगठन, ठीक है। इसका गठन जो है, इसका गठन अप्रैल अप्रैल 1960 में किया गया था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली में है, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू ने इसका गठन किया था। इसके जो अध्यक्ष हैं, ठीक है, राजीव चौधरी, इसके इस समय जो अध्यक्ष हैं, हेड हैं, ठीक है, कौन है? राजीव चौधरी, राजीव चौधरी, ठीक है, इसके क्या हेड है, ठीक है। इसका गठन इसी पर्पज से किया गया था कि भारत के सीमावर्ती राज्यों में ये क्या करेगी, सड़क का निर्माण करेगी। कौन? बी आर ओ, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 1960 में इसका गठन किया गया था। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में, अध्यक्ष कौन है? राजीव चौधरी हैं, ठीक है। इन्होंने क्या किया है, दुनिया की सबसे ऊंची सड़क का निर्माण स्टार्ट किया है। कहाँ पे? भारत के पूर्वी लद्दाख में। कितनी ऊंची है? तो 19,300 फीट की ऊंचाई पर यह सड़क बन रही है, ठीक है। अगले पॉइंट पे हम लोग आते हैं, देश का पहला, ठीक है, साइकिलिंग साइकिलिंग नीति जारी करने वाला, नीति साइकिलिंग नीति जारी करने वाला करने वाला शहर कौन सा है? तो चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ है, ठीक है, चंडीगढ़ है। ये भारत का पहला ऐसा शहर हो गया है जो साइकिलिंग नीति जारी किया है कि भाई जो साइकिल से चलते हैं, ठीक है। अच्छा, ये जारी क्यों किया गया है? तो पर्यावरण को स्वस्थ रखने के लिए, ठीक है। आप लोग अच्छी तरह जानते हैं, ठीक है, पर्यावरण को स्वस्थ रखने के लिए, क्योंकि आप जान अच्छी तरह जानते हैं, ठीक है, कि साइकिल से जब लोग चलते हैं, ठीक है, या साइकिल का जब ज़्यादा मात्रा में यूज होता है, उपयोग होता है, ठीक है, तो उससे पर्यावरण को क्या होता है, नुकसान नहीं होता है, ठीक है, पर्यावरण का क्या होता है, फ़ायदा होता है, ठीक है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए चंडीगढ़ ने अपने यहाँ पहली साइकिलिंग नीति जारी की है। इसके अंतर्गत कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे पहला पॉइंट ये है कि अगर लगातार सात दिन तक कोई भी, ठीक है, जो एम्प्लाई है वो ऑफिस साइकिल से आता और जाता है तो उसको आधे दिन की छुट्टी एक्स्ट्रा दी जाएगी। आधे दिन की छुट्टी क्या होगी, उसको एक्स्ट्रा प्रदान की जाएगी चंडीगढ़ के गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। दूसरा पॉइंट है कि साइकिल के लिए पार्किंग जो होगी, साइकिल के लिए, ठीक है, जो पार्किंग की व्यवस्था होगी, ठीक है, वो वैसे ही खुले स्थान पर साइकिल पार्किंग नहीं होगी, उसके लिए, ठीक है, जैसे कारों की पार्किंग होती है वैसे साइकिल पार्किंग की स्थापना की जाएगी, स्थापना की जाएगी। तो ये साइकिलिंग नीति, ठीक है, चंडीगढ़ के द्वारा जारी किया गया है, जिसमें क्या है, ठीक है, आधे दिन की छुट्टी का प्रावधान किया गया है यदि कोई अपने ऑफिस साइकिल से आता और जाता है लगातार सात दिन तक, ठीक है। चलिए, तो अगले पॉइंट पे आते हैं हम लोग, अगले पॉइंट पे आते हैं, land, landscape architect, scape architect, architect Roberto, Roberto Burle, Burle Marx, Marx, ठीक है। ये एक हिस्टोरिकल प्लेस है, ठीक है, जो कहाँ पे है, रियो डी जेनेरियो में स्थित है, रियो डी जेनेरियो, ठीक है। और आप लोग जानते होंगे रियो डी जेनेरियो कहाँ पे है, ब्राज़ील में, ब्राज़ील में स्थित है, ठीक है, रियो डी जेनेरियो, ठीक है। ये बहुत ही अति सुंदर, ठीक है, प्राकृतिक दृश्य है, नेचर है, ठीक है, अति सुंदर है, ठीक है, काफ़ी, ठीक है। लैंडस्केप आर्किटेक्ट रॉबर्टो बर्ल मार्क्स, ठीक है, ये रियो डी जेनेरियो में स्थित है, ब्राज़ील में, ठीक है। ये चर्चा में इसलिए था कि यूनेस्को ने इसको, ठीक है, यूनेस्को ने इसको क्या किया, अपनी सूची में शामिल किया है, अपनी विश्व विरासत, ठीक है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में, ठीक है, इसको क्या किया है, शामिल किया है, ठीक है। यूनेस्को के बारे में आप लोगों को बताया था कि इसकी स्थापना कब हुई थी, 1945 में हुई थी, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, पेरिस में है, ठीक है। अध्यक्ष कौन है, आद्रे अजोले हैं, जो कहाँ के रहने वाले हैं, फ्रांस के, ठीक है। यूनेस्को के बारे में हम लोग, ठीक है, पिछली क्लास में इसकी चर्चा किए थे, ठीक है। ब्राज़ील, ब्राज़ील की राजधानी पहले ये कहाँ पे है, तो दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा एवं महत्वपूर्ण, ठीक है, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा एवं महत्वपूर्ण देश है, ठीक है, महत्वपूर्ण देश है, ठीक है, ब्राज़ील, ठीक है। इसकी राजधानी क्या क्या है, ठीक है, राजधानी ब्राज़ील की राजधानी क्या है, तो ब्रासीलिया, ब्रासीलिया, ठीक है। इसकी मुद्रा क्या है, ब्राज़ील की मुद्रा क्या है, तो रियल, ठीक है, याद रखिएगा, इसकी मुद्रा क्या है, रियल है, ठीक है। ये आज़ाद कब हुआ था, तो 1825 में, 15 नवंबर 1825 में इस पे अधिकार किसका था, तो पुर्तगाल का, पुर्तगाल का अधिकार था, इसीलिए यहाँ की भाषा क्या है, भाषा क्या है, पुर्तगाली है, पुर्तगाली है, पुर्तगाली है, ठीक है। विश्व की, ठीक है, जो अमेजन नदी के बारे में आप सुने हैं, अमेजन जो जंगल के बारे में सुने हैं, ठीक है, ये ब्राज़ील देश के ही, ठीक है, देश में ही इस अमेजन नदी और अमेजन जंगल का सबसे बड़ा हिस्सा स्थित है। ब्राज़ील जो देश है लगभग 9 देशों से, ठीक है, आसपास से, आसपास के 9 देशों से घिरा हुआ है ब्राज़ील, ठीक है, दक्षिण अमेरिका का एक महत्वपूर्ण, ठीक है, ये देश है। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं हम लोग, ठीक। अब आ, आगे अगली क्लास, ठीक है, आने वाली क्लास जो है कल होगी, ठीक है, तो वहाँ पे हम लोग इसके आगे का पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, जितनी भी बातें हमने बताई हैं, ठीक है, इसका अच्छे से नोट्स बनाकर इसको क्या कर लीजिएगा आप लोग, रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों सिर्फ इतना ही, ठीक है। मैं दीपक आप लोगों से विदा लेता हूँ, नमस्कार।